मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। आज मैं आप लोगों के लिए ना kukarmepaneer बनाने के लिए लेकर आई हूँ। ये देखिए पनीर है, कुकर है, इसी में आज हम पनीर बनाएंगे। तो आप लोगों से चलिए पनीर शुरू करते हैं रेसिपी बनाना। पर रेसिपी बनाना शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमें साथ दीजिए, कमेंट करिए, ठीक है। देखिए ये कुकर रख दिया था, इसमें हमने तेल डाल दिया। तेल डाल करके एक चम्मच जीरा डाल दिया था, ठीक है, और एक तेज पत्ता डाल दिया, ये हींग डाल दिया आधा चम्मच, छोटा चम्मच है ना, उसे आधा चम्मच हींग डाला हमने, ठीक। अब क्या करेंगे, ये प्याज, लहसुन और हरा मिर्च, इसको हमने ना ग्राइंडर में चॉपर में कस करके रखा था, पिसा नहीं है, चॉपर में करके इसको कस के रख दिया था। ये देखिए, और धीमी आंच पे इसको भून लिया, धीमी आंच, धीमा आंच रखिए। ये टमाटर था, इसको भी हमने, दो टमाटर था बड़ा बड़ा, इसको भी हमने आज चॉपर में ही करके रखा था, ठीक है। तो चलिए उधर मसाला तो हमारा भून रहा है, तब तक इधर और तैयारी करते हैं। ये देखिए दही है, मैंने इससे दही लिया इसमें, और अब इसमें कुछ मसाले डालेंगे, ठीक। ये मिर्चा डाल दिया, और ये धनिया पाउडर, और ये हल्दी पाउडर, ये सारा कुछ आधा आधा चम्मच है। हल्दी थोड़ा कम है और बाकी मिर्चा और धनिया आधा आधा चम्मच है। थोड़ा सा गरम मसाला डाला, ये गरम मसाला वाला बहुत छोटा चम्मच है, उसे आधा चम्मच ही डाला। ये देखिए इधर हमारा टमाटर वमाटर भुन गया अच्छी तरह। अब इसमें क्या करेंगे, ये जो दही के हमने पेस्ट बनाया मसाला डाल करके, इसको अब इसमें डाल दूँगे। ये देखिए आप, ठीक है, ये अब इसमें डाल दिया हमने। अब इसको भुनेंगे। दही को तो डालने से लगातार भुनना पड़ता है, नहीं तो फट जाएगी दही फिर। ये देखिए अब इसको तेज़ आंच में इसको भून दिया हमने। पहले धीमा आंच पे भून रही थी, अब दही डाला तेज़। ये फ्रोजन मटर है, ये तो ऐसे पका हुआ होता है जैसे, इसको ऐसे हमने डाल दिया इसमें भूनने के लिए, ठीक है। तो अब ये इसमें भुनेगा, थोड़ी देर इसको भून लेंगे, ज़्यादा देर नहीं, थोड़ी देर भुनेंगे। अब ये पनीर है, ये पनीर हमने इसमें डाल दिया। अब ये पनीर डाल दिया, अब ये भी भुनेगा धीरे धीरे इसमें, पाँच मिनट के दो चार मिनट भुनेंगे इसको, ज़्यादा नहीं। इसको भुनने के बाद अब ये नमक डाल दिया, नमक स्वाद के अनुसार, ज़्यादा नहीं, जितना आपको स्वाद हो उतना। और मिर्च भी आप अपने टेस्ट के अनुसार डाल सकते हैं, जितना चाहिए आपको, ठीक है। तो ये देखिए ये हमने डाल दिया। देखिए हमारा मसाला कैसा लग रहा है, देख रहे हैं आप।
ये देखो, पनीर, मटर, मसाला कितना बढ़िया भुन गया, ये देखो आप। वाह, क्या सुंदर लग रहा है, बहुत अच्छा लगता है ये, क्योंकि पनीर में ना सारे मसाले अंदर चले जाते हैं, इसे हम बनाते हैं तो। कढ़ाई बनाते हैं तो तो इतना नहीं होता है, इसमें बनाते हैं ना सीटी आती है तो सारे मसाले इसके अंदर चले जाते हैं। पानी डाल दिया एक कटोरी, अपने ग्रेवी के हिसाब से मैं पानी डाला, जितना आपको चाहिए उतना पानी डालिए। और एक सीटी इसमें आएगा, एक सीटी आएगा, उसके बाद हम कुकर को बंद कर दिया हमने गैस। कुकर ठंडा हो गया, देखिए खोल दिया हमारा मटर पनीर कैसे बन कर के तैयार हो गया। ये देखिए अच्छा लग रहा है ना, बहुत अच्छा लगता है। अब ये धनिया पत्ता भी डाल दिया हमने इसमें, ठीक है, सब कुछ तैयार डाल कर तैयार हो गया। अब तो हम इसको सर्व करेंगे और खाएंगे। आप भी इस तरह से बनाइए kukarmepaneer, बहुत जल्दी बनता है, बहुत टेस्टी लगता है, क्योंकि मसाले सारे पनीर के अंदर चले जाते हैं, ठीक है। तो ऐसे बनाकर खाइए और हमें कमेंट करिए, हमें बताइए, और अपने दोस्तों में भी वीडियो को शेयर करिए ताकि वो लोग भी ऐसे बनाकर खा सकें, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं फिर अगले वीडियो में एक नए और रेसिपी के साथ। आप खा करके कमेंट करके हमें बताना ज़रूर, आपके कमेंट के हमें इंतज़ार रहता है कि आप लोग कमेंट करेंगे, हमें बताएंगे, ठीक है। ये देखिए आप बनाएंगे ना तो आपके बच्चे क्या बोलते हैं, घर वाले क्या बोलते हैं, ये हमें बताइए कमेंट करके। ये लो जी, बिल्कुल रेडी। अच्छा, हम चले खाने के लिए, मिलते हैं अगले वीडियो में नए रेसिपी के साथ। नमस्कार।